Hello everyone, welcome to my channel Excellent Coaching. Block one का यूनिट थ्री चल रहा है और आज हमने इसमें स्टार्ट करना है ऑर्गेनाइजेशनल पैराडाइम शिफ्ट। तो यहाँ पे ये बात कर रहे हैं कि कैसे पुराना जो ट्रेडिशनल जो हायरार्किक पैराडाइम होता था, जैसे ट्रेडिशनल ऑर्गेनाइजेशंस में बहुत ज़्यादा हायरार्कीज होती थी और वो अब शिफ्ट हो गया है फ्लेक्सिबल नेटवर्क में, मतलब फ्लेक्सिबिलिटी आ गई है धीरे धीरे हायरार्किकल सेटअप में या अथॉरिटी या मैनेजमेंट के जो स्ट्रक्चर्स होते हैं उनमें काफ़ी चेंजेस आ गए हैं ऑर्गेनाइजेशन में और वो थोड़ा सा फ्लेक्सिबल नेटवर्क हो चुका है अब। और फ्रॉम डिपेंडेंस टू इंटरडिपेंडेंस, मतलब एक दूसरे पर डिपेंड होना, यानी कि एक दूसरे के ऊपर, एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करना, एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होना। और अटेंडेंस टू कमिटमेंट, अटेंड करने से ज़्यादा बेटर है कि कमिटमेंट दिखाना रेदर देन कि जस्ट गोइंग एंड अटेंडिंग, वहाँ पे जाके काम करके आना, इंस्टेड ऑफ दैट कि कैसे अब लोग उसको कमिट, अपने कमिट कर चुके हैं अपने आप को ऑर्गेनाइजेशन के लिए, तो उसके लिए कमिटमेंट दिखाते हैं। And from obedience to involvement, obedience मतलब किसी किसी अथॉरिटी की सुन के काम करना से बेटर है कि अपने आप को ज़्यादा इन्वॉल्व रखना, खुद ही अपने सेल्फ मोटिवेटेड रहकर। And from impersonal to personal, मतलब अपने काम को ज़्यादा पर्सनली और ज़्यादा अपने से जोड़ कर मान के काम करना। तो क्या क्या शिफ्टिंग हुआ है अगर हम पैराडाइम शिफ्ट की बात करें कि एक तो बहुत फ्लेक्सिबल नेटवर्क्स हो गए हैं, डिपेंडेंस से ज़्यादा इंटरडिपेंडेंस हो गई है। डिपेंडेंस मतलब कि पहले सिर्फ ये था कि सिर्फ एक ही जो एम्प्लॉय है वो ही अपने मैनेजर्स के ऊपर डिपेंड है कि उनको काम की कुछ सैलरी मिलेगी या नहीं मिलेगी, टोटली डिपेंडेंट ऑन देम। पर अब ये सोच बदल गई है, अब हो गया है कि इंटरडिपेंडेंस हो गई है कि मतलब मैन ऑर्गेनाइजेशन भी लोगों पे ऊपर डिपेंड होती है और लोग भी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर डिपेंड होते हैं। तो इंटरडिपेंडेंस हो गया है, कमिटमेंट हो गई है, इन्वॉल्वमेंट हो गई है और पर्सनल लेवल पे इसको इम्पोर्टेंस दी जाती है। तो इस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन में जो सोच बदली है उसको बोलते हैं पैराडाइम शिफ्ट। अब इसमें करंट मैक्रो इश्यूज क्या क्या हैं जो आजकल ऑर्गेनाइजेशन फेस कर रही हैं, तो जैसे इन्होंने लिखा है, एक तो ग्लोबलाइजेशन है जिसमें मर्जर्स और टेक ओवर्स आ जाते हैं, बैंकिंग फाइनेंशियल सिस्टम्स आ जाते हैं, कंपटीशन है, मार्केटिंग है। दूसरा मैक्रो इशू जो फेस कर रही है वो है ऑर्गेनाइजेशन का डिज़ाइन, उसके अंदर डाउन साइजिंग, री इंजीनियरिंग टीम्स, ये जो डिज़ाइन होता है, स्ट्रक्चर होता है। तीसरा मैक्रो इशू जो फेस कर रहे हैं उसमें एम्पावरिंग एम्प्लॉयज़ को कैसे एम्पावर करना है, यानी कि उनको कैसे ट्रीट करा जाए जैसे कि पार्टनर्स की तरह, एसोसिएट्स की तरह, ना कि एम्प्लॉयज़ की तरह। अनदर इशू अंडर दिस, इसी के अंडर एक और इशू आता है to care for the employee rather than keeping them at a distance, कि अपने एम्प्लॉयज़ की कितनी केयर कर सकते हैं।
उसके अलावा जो थर्ड फोर्थ मैक्रो इशू है वो ये है कि speed in the sense that how fast products and services can be delivered, कितनी जल्दी से अपने सर्विसेज और प्रोडक्ट्स को हम डिलीवर कर सकते हैं, ये कस्टमर्स के लिए है। फिर फिफ्थ इशू है कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी इशू, जिसके अंदर ऑर्गेनाइजेशन में कितनी अच्छी कम्युनिकेशन है, कम्युनिकेशन कितनी इंस्टेंट है और कितनी फ्लेक्सिबल है, ग्रुप टास्क कैसे होते हैं। तो ये जो पांचों इश्यूज बताए हैं ये मैक्रो इश्यूज हैं, बड़े इश्यूज हैं जो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के होते हैं, जिसमें से फर्स्ट जो थ्री हैं वो मैक्रो इश्यूज हैं और लास्ट के जो टू बोले हैं वो बोले एम्प्लॉय के पर्सनल साइड के इशू हैं, ठीक है। तो ये पांच इश्यूज इन्होंने डिस्कस करे हैं। उसके बाद इन्होंने बोला है कि ऑर्गेनाइजेशन एक सोशल एंटिटी होती है, जैसे कि हम सबको पता है कि उसमें जो गोल्स होते हैं वो पूरा करने के लिए लोग इकट्ठे होते हैं, एक साथ काम करते हैं। तो the definition of management is, अब यहाँ बोल रहे हैं कि मैनेजमेंट का मतलब है कि उसी ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करना, कैसे अचीव करना, through the efforts of others and helping others, efforts लगा के हेल्प करके। Management can be considered successful if manager spend most of the time managing the behaviour और परफॉर्मेंस ऑफ अदर्स। जब वो दूसरे लोगों के बिहेवियर और परफॉर्मेंस को मैनेज करते हैं तभी वो सक्सेसफुल हो सकते हैं। फिर मैनेजमेंट प्रोसेस में ये चीज़ें आ जाती है, प्लानिंग पहला स्टेप होता है, दूसरा स्टेप ऑर्गेनाइजिंग होता है, देन कंट्रोलिंग होता है, लीडिंग होता है, फिर कंट्रोलिंग होता है और इवैल्यूएशन भी होता है लास्ट में एक स्टेप। तो ये बेसिक मैनेजमेंट मॉडल है जिसमें कोऑर्डिनेशन करते हैं बिहेवियर का, किसके, इंडिविजुअल्स का, ग्रुप्स का और ऑर्गेनाइजेशन का। फिर उसके बाद मॉडर्न मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं कि it is a composite of models, और इसमें मॉडल्स कौन-कौन से आते हैं आगे बताएंगे अभी। तो इसके अंदर सिस्टम मॉडल है, प्रोसेस मॉडल है, कंटीजेंसी मॉडल है and the effective modern management model है। तो for all these skills that manager need, interpersonal skills होने चाहिए। इंटरपर्सनल स्किल्स का मतलब दूसरों के साथ, अ, बिहेव कैसे करना है, बात कैसे करनी है, और टेक्नोलॉजी के स्किल्स होने चाहिए, टेक्नोलॉजी कैसे यूज़ करनी है, कॉन्सेप्चुअल स्किल्स होने चाहिए, कॉन्सेप्ट्स कैसे क्लियर करने हैं। तो ये सारी, अ, स्किल्स चाहिए एक मैनेजर में। फिर मैनेजर डेवलपमेंट प्रोसेस में उनकी ट्रेनिंग और उनके एक्सपीरियंस के ऊपर फोकस किया जाता है। ऑर्गेनाइजेशन के जो गोल होते हैं, करेक्टरिस्टिक्स होती है, उससे मैनेजमेंट के स्किल्स को और ज़्यादा एनहेंस करने पे फोकस किया जाता है। जैसे कि एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल हो गए, इंटरपर्सनल स्किल हो गए, पर्सनल स्किल हो गए, कॉन्सेप्चुअल स्किल हो गए। इससे क्या होता है कि परफॉर्मेंस और बेटर होती है और परफॉर्मेंस अच्छी होती है तो गोल अचीविंग एनवायरनमेंट बनता है।
अब इसके बाद कह रहे हैं कि ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर में ये चीज़ें जो लिखी हैं यहाँ पे, ये बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं उसके। तो बिल्डिंग ब्लॉक्स में जैसे लीडरशिप है, फिर परफॉर्मेंस मैनेजमेंट है, स्ट्रैटेजिक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है, ऑर्गेनाइजेशनल थ्योरी है, and the manager and worker interface है कि मैनेजर वर्कर आपस में कैसे एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है बिल्डिंग ब्लॉक्स है अगर हम मैनेजमेंट को आगे और एडवांस में, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर को और एडवांस में आगे पढ़ना चाहते हैं तो। और ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर के अंदर इंडिविजुअल डिफरेंसेस भी आते हैं, फंडामेंटल कंसिस्टेंसीज भी आती हैं, इंट्यूशन और सिस्टमैटिक सर्वे। मतलब ये एक आपको मोटा मोटा ऊपर से ये बता रहे हैं कि कैसे पैराडाइम शिफ्ट हुआ है। पैराडाइम शिफ्ट का मतलब है कि कैसे हमारे ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर में जो मैनेजमेंट है उसके रिलेटेड जो आइडियाज़ थे, इश्यूज़ थे, थॉट्स थे, या उससे उसके अंदर जो भी चीज़ें चल रही थी वो कैसे बदली हैं। तो यहाँ पे इन्होंने पहले आपको बताया कि कैसे चीज़ें बदली हैं कि पहले बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस हायरार्की होती थी, फिर वो फ्लेक्सिबल हो गए नेटवर्क। फिर बताया कि पहले डिपेंडेंस सिर्फ मानी जाती थी, अब इंटरडिपेंडेंस मानी जाती है। पहले अटेंडेंस होती थी लेकिन अब कमिटमेंट देखी जाती है। पहले ओबीडियंस को इम्पोर्टेंट मानते थे, अब इन्वॉल्वमेंट को इम्पोर्टेंट मानते हैं। पहले इम्पर्सनली लोग अपने आप को ऑर्गेनाइजेशन से अलग रखते थे, लेकिन अब लोग अपने पर्सनल लेवल पे उस पर काम करते हैं, जाके उस उसके ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अपना गोल समझ के काम करते हैं। फिर उसके अलावा इन्होंने बोला है कि आज के सिनेरियो में जो मेजर इश्यूज़ हैं वो यही है। तो ये आपको थोड़ा सा यहाँ पे चीज़ें लर्न करनी पड़ेंगी, रैदर देन आप यहाँ पे इनको अंडरस्टैंड करोगे, उसकी ज़रूरत नहीं है इतना ज़्यादा। एक एक चीज़ में आपको अंदर घुसने की ज़रूरत नहीं है कि इन्होंने क्या बोला है, बट आप इतना याद रखो कि मेजर इश्यूज़ इसमें क्या क्या आते हैं कि सबसे पहले ग्लोबलाइजेशन बहुत बड़ा इशू है, क्योंकि मर्जर टेक ओवर बहुत होते हैं आजकल के टाइम पे कंपटीशन की वजह से। फिर आप सेकंड याद रखो कि दूसरा मेजर इशू है कि कैसे जो ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर है वो कैसे आजकल डिज़ाइन करते हैं, कितने लोगों को रखना है, कितने को निकालना है, डाउन साइजिंग करनी है, री इंजीनियरिंग करनी है। फिर तीसरा आ जाता है कि अपने एम्प्लॉयज़ का भी तो ध्यान रखना है। उसके बाद पर्सनल इश्यूज़ में इन्होंने यही बोला है कि कैसे हम अपने प्रोडक्ट्स फटाफट बनाएं ताकि कस्टमर्स खुश रहें और अपनी कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को कैसे और बेटर कर सके। तो ये सारे इश्यूज़ हैं, ये आपको यहाँ पे इन्होंने पैराडाइम शिफ्ट में समझाया है। उसके बाद अब नए तरीके से बता रहे हैं कि अगर हम आजकल के टाइम पे देखें तो मैनेजमेंट का क्या मतलब होता है, उसके बाद मैनेजमेंट प्रोसेस में क्या क्या चीज़ें आती हैं, फिर उसके अंदर जो मॉडल्स हैं वो कौन कौन से होते हैं। तो हम सिस्टम मॉडल पढ़ चुके हैं, कंटिजेंसी अप्रोच भी हमने देखी थी ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर में, और इसके बाद क्या कैसे स्किल्स हम डेवलप करते हैं ताकि मैनेजर्स जो है वो अच्छे से इफेक्टिवली ऑर्गेनाइज कर सकें चीज़ों को। और फाइनली आगे बोला है कि इसमें और भी अगर आगे पढ़ना चाहो तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। तो इस टॉपिक में मेनली आपको ज़्यादातर चीज़ें सिर्फ इसमें आपको याद करके जानी है, इतना डिटेल में उसके अंदर नहीं जाना है। फिर उसके आगे आता है ऑर्गेनाइजेशनल आउटपुट्स। तो just as people do not act without a reason, organisation also do not exist without purposive activity. यहाँ ये कह रहे हैं कि जैसे हम सबका कोई ना कोई पर्पस होता है लाइफ में, वैसे ही ऑर्गेनाइजेशन का भी पर्पस होता है, ठीक है। तो उनको कुछ ना कुछ करना है, डू समथिंग, ताकि वो कोई ना कोई आउटपुट निकाल सकें। तो जैसे कुछ ऑर्गेनाइजेशन कार्स बनाती हैं, कुछ गारमेंट्स बनाते हैं, कुछ एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं, तो सबका कोई ना कोई पर्पस होता है। Most organisation try to be productive, ज़्यादातर ऑर्गेनाइजेशन प्रोडक्टिव होती हैं। और प्रोडक्टिविटी क्या है? Ratio that compare unit of output with the unit of input, के कितना आपने इनपुट डाला और उसमें से कितना आउटपुट आया, ये प्रोडक्टिविटी है। एंड इसको हम इकोनॉमिक टर्म्स में मेजर करते हैं कि कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ। और उसके अलावा कह रहे हैं कि इकोनॉमिक के अलावा हमें इसको ह्यूमन और सोशल इनपुट और आउटपुट के टर्म्स में भी मेजर करना चाहिए कि आपके जो उसमें ह्यूमन रिसोर्स कितना यूज़ हुआ, ठीक है। फिर if team building activities in an organisation training program lead to by productive of more cohesive citizens even within a community, a valuable social output. मतलब यहाँ पे ये कह रहे हैं कि आप ये चीज़ें भी कंसीडर किया करो। मान लो कि अगर आप कोई ऐसी एक्टिविटी करवाते हो ऑर्गेनाइजेशन में जैसे जैसे टीम बिल्डिंग एक्टिविटीज़ होती है, इस तरह की ट्रेनिंग देते हो, इस तरह का ट्रेनिंग प्रोग्राम कराते हो, और उसका बाय प्रोडक्ट क्या होता है कि ज़्यादा कोहेसिवनेस होती है आपस में लोगों की कम्युनिटी में, तो वो भी तो एक आउटपुट है जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन के इनपुट से आया है। लोगों की ट्रेनिंग ऐसी करवा रहे हो कि उनके अंदर कोहेसिवनेस, उनके अंदर बॉन्डिंग और सोशल इंटेलिजेंस और इमोशनल इंटेलिजेंस आप डेवलप कर रहे हो थ्रू योर ट्रेनिंग प्रोग्राम, तो उससे जो इफेक्ट पड़ रहा है कम्युनिटी पे वो भी तो एक आउटपुट है। तो आप सिर्फ मॉनेटरी टर्म्स में नहीं, सोशल और ह्यूमन के आउटपुट को भी कंसीडर किया करो। तो Katz and Kahn have classified different types of organisation, इसकी इसी के बेस पे ना इन्होंने अलग अलग टाइप की ऑर्गेनाइजेशन बताई है। तो पहली है प्रोडक्टिव और इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन है, जहाँ पे कि क्या चीज़ क्रिएट की जाती है with the creation of wealth, manufacture of goods, provision of services for general public. तो जहाँ पे आपको सर्विसेज मिलेंगे, गुड्स मिलेंगे, वो आपकी प्रोडक्टिव और इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन हुई। मेंटेनेंस में स्कूल एंड अदर एजुकेशनल आ जाते हैं जो सोसाइटी को मेंटेन करने का काम करते हैं, मतलब सोशलाइजेशन ऑफ पीपल, कि जो ऑर्गेनाइजेशन के जो सोसाइटी के जो लोग हैं वो अपने आप को, उनके क्या रोल्स हैं, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उनको कैसे मेंटेन करना है। तो बच्चों को स्कूल में जो चीज़ें सिखाई जाती हैं, हमें कॉलेजेस में जो चीज़ें सिखाई जाती हैं, तो उस तरह की जो ऑर्गेनाइजेशन है वो मेंटेनेंस में आती है, ठीक है। To fulfil the role in other organisation, मतलब यहाँ से वो ये सीखते हैं कि हम जब दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में जाएंगे तो वहाँ हमें कैसे काम करना है। तो वो जितने भी एजुकेशनल है, जहाँ से भी हम सीख के इंडिपेंडेंट बनते हैं, वो सारी मेंटेनेंस ऑर्गेनाइजेशन हो गई। फिर अडेप्टिव ऑर्गेनाइजेशन हो गई, जहाँ पे रिसर्च होती है।
जैसे रिसर्च एस्टैब्लिशमेंट्स हो गई, concern with the pursuit of knowledge and development, जहाँ पे लोग अपनी नॉलेज को और बढ़ाने के लिए, डेवलपमेंट के लिए काम करते हैं, टेस्टिंग करते हैं किसी थ्योरी की, तो जहाँ पे आपकी एक्सपेरिमेंट्स और रिसर्च वगैरह रिसर्चेज होती हैं, साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स कह लो, तो वो अडेप्टिव ऑर्गेनाइजेशंस हो गई। फिर आता है मैनेजीरियल और पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस, इसमें आ जाती हैं आपकी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, ट्रेड यूनियंस, और जो इनका काम क्या होता है, जैसे एडजुडिकेशन, यानी कि कोई डिस्प्यूटेड मैटर है, जैसे कोर्ट में जो मैटर्स जाते हैं उनको हैंडल करना, कोऑर्डिनेशन करना, कंट्रोल ऑफ रिसोर्सेज करना, चाहे वो फिजिकल हो, ह्यूमन रिसोर्सेज हो, तो ये गवर्नमेंट डिपार्टमेंट सारे। और उसके अलावा अभी कह रहे हैं कि एक तो such a distinction lacks refinement and not organisation, all organisation fit, मतलब जो ऊपर जो डिस्टिंक्शन करी है वो इतनी ज़्यादा वास्ट नहीं है, ब्रॉड नहीं है कि जिसमें सारी ऑर्गेनाइजेशंस आ जाएं। लेकिन फॉर इंस्टेंस जैसे यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनमें रिसर्च भी होती है और टीचिंग भी होती है, तो उस हिसाब से तो वो जो है वो अलग-अलग हो जाएगी। जैसे यहाँ इन्होंने बोला था कि अगर रिसर्च होगी तो अडेप्टिव ऑर्गेनाइजेशन हो गई, अगर टीचिंग हो रही है तो मेंटेनेंस ऑर्गेनाइजेशन हो गई, लेकिन कॉलेजेस में तो दोनों काम होते हैं, ठीक है, तो वो चीज़ यहाँ पे पॉसिबल नहीं है ऐसे क्लासीफाई करना। एंड बस इतना कहना चाह रहे हैं यहाँ पे कि बस ऑर्गेनाइजेशन इसलिए एग्जिस्ट करती है क्योंकि उन्हें कोई ना कोई गोल अचीव करना होता है, कोई रिजल्ट निकाल के देना होता है, उसका काम होता है कि कोई आउटपुट निकाल के देना, ठीक है। तो in short term output as organisation behaviourist we are also concern with development process, मतलब इसमें डेवलपमेंट प्रोसेस भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। उसका मतलब है कि building a better organisation that allow individual groups and total organisation to maximise their potential. जो भी लोग उसमें काम कर रहे हैं, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, वो अपने पोटेंशियल को मैक्सिमाइज कैसे करे और परफॉर्मेंस को लॉन्ग रन के लिए कैसे इंप्रूव करे। तो यहाँ पे सिर्फ आपको इतना बताने की कोशिश की है कि जितनी भी टाइप की ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बेसिकली इसमें सारी कैटेगरीज तो नहीं आ पा रही हैं, लेकिन जितनी भी बताई हैं कि उनका कोई ना कोई एक पर्पस होता है, मकसद होता है कि कोई आउटपुट निकालना है, कोई रिजल्ट निकालना है, इसीलिए यहाँ पे आपको इन्होंने ऐसे बताया हुआ है। फिर हम अपने तीसरे फंडामेंटल कॉन्सेप्ट पे चलते हैं। जब आपको याद हो लास्ट वीडियो में हम फंडामेंटल कॉन्सेप्ट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पढ़ते हुए आ रहे थे, उसमें हमने पहले नेचर ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पढ़ा, फिर नेचर ऑफ पीपल पढ़ा। अभी यहाँ पे शुरू होता है तीसरा, जिसमें उन्होंने लिखा था रिजल्ट। तो जैसे हमने रिजल्ट की बात की तो उसमें उन्होंने बोला था कि HOLISTIC ORGANISATION होती है। तो HOLISTIC ORGANISATION BEHAVIOR क्या होता है? इसका मतलब है this refers to interpreting people and organisation relationship in terms of the whole person, whole group, whole organisation and the whole system. इसमें सारी चीज़ें कंप्लीट आती है। हमने होल पर्सन पढ़ा कि होल पर्सन का क्या मतलब है कि किसी इंसान के सारे एस्पेक्ट्स को लेके चलना, चाहे वो आपके ऑर्गेनाइजेशन में एज ए एम्प्लॉय काम कर रहा है, लेकिन आप फिर भी उसको सिर्फ एम्प्लॉय की तरह नहीं, एक ह्यूमन बीइंग की तरह देख रहे हो। तो whole person, whole group, whole organisation और पूरा सिस्टम। तो when eight fundamental concepts of organisation behaviour are considered together, they provide holistic view of the subject of organisation behaviour. तो सब सारी चीज़ें कह रहे हैं आप इकट्ठा देखते हो।
एट फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स का मतलब है जो हमने जितने भी अभी तक जो चीज़ें पढ़ी हैं उन सबको जब आप इकट्ठा लेके देखते हो तो आपको पूरा एक होलिस्टिक व्यू मिलता है इस सब्जेक्ट का, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर का, ठीक है। And according to Davis and Newston, holistic organisation behaviour क्या इंटरप्रेट करता है? People organisation relationship in terms of whole person, whole group, whole organisation and whole social system. Basically यही जो चीज़ें घुमा फिरा के बार बार बोल रहे हैं। यहाँ पर डेविस एंड न्यूस्टन के अकॉर्डिंग कह रहे हैं कि एक अगर हम होलिस्टिक ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर को देखें तो वो क्या इंटरप्रेट करता है कि लोगों का ऑर्गेनाइजेशन में आपस में कैसे रिलेशन है, लेकिन क्या कि, किस टर्म पे कि वो पूरा complete person, complete group, complete organisation और पूरा होल सोशल सिस्टम सब कुछ मिला के होना चाहिए। अब इसके आगे फिर basic approaches to organisational behaviour इन्होंने बताई हुई हैं। एक है आपकी एचआर अप्रोच, एक है contingency approach, productivity approach, system approach. इसमें से हम कंटीजेंसी अप्रोच पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। ह्यूमन रिलेशन अप्रोच किससे कंसर्न्ड है? एम्प्लॉय की ग्रोथ से और उसकी डेवलपमेंट से। ह्यूमन रिलेशन मतलब एचआर मतलब ह्यूमन रिलेशंस, ठीक है। तो ह्यूमन रिलेशन मतलब कैसे हम अपने एम्प्लॉय को की ग्रोथ और डेवलपमेंट उसकी ट्रेनिंग के थ्रू या उसको इस तरह के चैलेंजिंग टास्क देके जहाँ पे उनको वो अपने पोटेंशियल्स को पूरे तरीके से यूज़ कर सकें या ग्रो कर सकें, डेवलप कर सकें, वो चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर contingency approach with concern with differing environment, हमने पढ़ा था कंटीजेंसी अप्रोच पे कि उसमें बताया था कि हमें हर चीज़ को यूनिवर्सल नहीं मान के चलना चाहिए कि जो एक का एक स्ट्रैटेजी एक ऑर्गेनाइजेशन पे काम कर रही है तो वो स्ट्रैटेजी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में भी काम करेगी। वही कह रहे हैं कि कंटीजेंसी अप्रोच ये मान के चलती है कि सब जगह का एनवायरनमेंट अलग अलग होता है, तो सबके गोल्स और उनकी डिमांड अलग अलग होती है और बिहेवियर भी अलग होना चाहिए उस हिसाब से। फिर सिस्टम अप्रोच आपकी कहती है कि all the parts of an organization which all interact with each other in a complex manner, कि जितने भी पार्ट्स हैं एज अ सिस्टम ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी पार्ट्स हैं वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं, वो बहुत कॉम्प्लेक्स है। And now they are saying कि organisation behaviour require a mixture of all above approach. इसके ऊपर जितनी भी अप्रोचेज लिखी हैं उसका मिक्सचर है organisational behaviour. Let us see some major characteristics. अब इन्होंने कुछ मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स बताई हैं ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर की। तो इंटरडिसिप्लिनरी है, यानी कि जैसे हमने पहले बात कर चुके हैं जब हमने शुरू किया था ये अपना जो सब्जेक्ट है, ये ब्लॉक जब स्टार्टिंग में शुरू किया था हमने बात की थी कि अलग अलग सब्जेक्ट से जो है आइडियाज़ और प्रिंसिपल्स ले चुके हैं ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर में, अलग अलग सब्जेक्ट से चीज़ें ली जा चुकी हैं, इसलिए ये इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट है ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर। ये ह्यूमनिस्टिक ओरिएंटेशन पे है क्योंकि ये लोगों के एटीट्यूड, परसेप्शन, नीड और इमोशन की बात करता है एम्प्लॉयज़ की। परफॉर्मेंस ओरिएंटेशन क्यों है? क्योंकि ये अल्टीमेटली गोल रीच करने की बात कर रहा है कि गोल कैसे करना है रीच, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर कैसे हम लोगों को इम्प्रूव कर सकते हैं, सस्टेन कर सकते हैं, एनकरेज कर सकते हैं कि वो इफेक्टिव परफॉर्मेंस दे के अपना गोल रीच कर सकें।
फिर रिकॉग्निशन ऑफ एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, जैसे कि टेक्नोलॉजी, लॉ, कंपटीशन, बाहर का जो एनवायरनमेंट है ऑर्गेनाइजेशन का, कैसे टेक्नोलॉजी एडवांस हो रही है, किस तरह से लॉज बदल रहे हैं, किस तरह का कंपटीशन बढ़ रहा है, इकोनॉमी में क्या चेंजेस आ रहे हैं, उन चीज़ों को भी कंसिडर करता है। फिर प्रैक्टिकल एप्लीकेशन, इसमें ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर में ये बताया जाता है कि कैसे नॉलेज को यूज़फुल, अ, यूज़ कर सकते हैं, मैनेजर्स प्रैक्टिस कर सकते हैं अपनी नॉलेज को ऑर्गेनाइजेशन में, अ, अपने स्किल्स और नॉलेज को प्रैक्टिकली यूज़ कर सकते हैं ज़्यादा बेटर प्रोडक्टिविटी के लिए। फिर ऑर्गेनाइजेशन सोशल सिस्टम बताया है, क्योंकि इसमें रिलेशनशिप ऑफ इंडिविजुअल्स आपस में बोले हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसकी बात करी गई है, तो कैसे ग्रुप्स आपस में एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करते हैं। कंटीजेंसी अप्रोच में बोला है कि there is no one best way, best way depends on the situation. एक तरीका नहीं है सब जगह काम करवाने का या करने का, सिचुएशन टू सिचुएशन डिपेंड करता है कि कैसे आप इफेक्टिवली काम कर सकते हो और करवा सकते हो। स्ट्रक्चर और प्रोसेस में बताया है कि दोनों ही चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर में। एक तो ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर कैसा है और किस तरह से काम होता है, उसका प्रोसेस कैसा है। तो ये कुछ इन्होंने, अ, बताया आपको कि कैसे हम करेक्टरिस्टिक्स को एनालाइज कर सकते हैं ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर में। तो इसके अलावा इन्होंने बताया है कि ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर और कौन से दूसरे डिसिप्लिन से रिलेटेड है। तो जैसे इन्होंने यहाँ पे लिखा है कि थ्योरेटिकल एप्लीकेशन, तो थ्योरेटिकल है जैसे ऑर्गेनाइजेशनल थ्योरी पढ़ते हैं हम, थ्योरेटिकली पढ़ते हैं, लेकिन उसकी जो, अ, एप्लीकेशन होती है वो कहाँ होती है, ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट में होती है कि कैसे ऑर्गेनाइजेशंस को हम डेवलप कर सकते हैं। उसके बाद ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर जब हम थ्योरी में पढ़ते हैं तो उसकी एप्लीकेशन कहाँ होती है, अ, पर्सनल या ह्यूमन रिसोर्सेज पे जब हम उनको अप्लाई करते हैं। ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर में जो भी पढ़ाया जाता है, जो चीज़ें भी हम पढ़ते हैं वो ह्यूमन ह्यूमन रिसोर्सेज के ऊपर उसकी एप्लीकेशन होती है। अब आगे इन्होंने एक आपको, अ, मॉडल सा दिखाया हुआ है, लेकिन ये, अ, पिक्चर एक्चुअली बहुत ज़्यादा हैपहैजर्ड सा हो रखा है, इसमें क्लियर नहीं हो रहा है कि ये लोग किससे क्या चीज़ कनेक्ट कर रहे हैं, लेकिन जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है ये आपको बता रहे हैं कि मैनेजमेंट का जो मॉडल है उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं। अगर हम ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर के मॉडल को देखें तो उसमें मैनेजमेंट से मैनेजमेंट की फिलॉसफी, वैल्यूज़, उसके विजन और उसके गोल्स आते हैं। फिर ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर के अंदर उसका सोशल एनवायरनमेंट आ जाता है जो कि फॉर्मल हो सकता है, इनफॉर्मल हो सकता है, दोनों चीज़ें ही होती हैं एक्चुअली, फॉर्मल भी होती है, इनफॉर्मल भी होती है, कंबाइंड होता है। फिर लीडरशिप आ जाता है, कम्युनिकेशन आ जाता है, ग्रुप डायनामिक्स आ जाता है इसके अंदर, फिर क्वालिटी ऑफ वर्क लाइफ आ जाती है, मोटिवेशन आ जाती है, एंड फाइनली, uh, मोटिवेशन से कितना आउटकम आता है, कैसी परफॉर्मेंस होती है और कैसे इंडिविजुअली सेटिस्फैक्शन होती है। तो ये पूरा मॉडल बता रहे हैं आपको ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर का।
आगे इन्होंने बोला है कि इसके अंदर और भी कुछ साइकोलॉजिकल कॉन्ट्रैक्ट यानी साइकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट्स भी हैं, जैसे लॉयल्टी, क्रिएटिविटी, एक्स्ट्रा एफर्ट चाहिए। एक्सपेक्ट क्या करते हैं जो कि अनरिटन होता है। अनरिटन मतलब जैसे कि एम्प्लॉय क्या एक्सपेक्ट करता है कि उसको जॉब सिक्योरिटी मिले, फेयर ट्रीटमेंट मिले और रिलेशनशिप्स रिवॉर्डिंग हो और डेवलपमेंट होने की अपॉर्चुनिटी मिले। तो अगर वो लॉयल्टी दिखा रहा है, क्रिएटिविटी दिखा रहा है, एक्स्ट्रा एफर्ट लगा रहा है, तो वो उसके बदले में ये चाहता है जो कि कहीं रिटर्न नहीं है, लेकिन वो साइकोलॉजिकली वो चाह रहा है कि उसको ये चीज़ें मिले। ऐसे ही जब वो टाइम लगा रहा है, टैलेंट लगा रहा है, एनर्जी लगा रहा है, तो वो ये एक्सपेक्ट कर रहा है जो कि रिटर्न होता है, जो कि आपके कॉन्ट्रैक्ट में रिटर्न होता है कि आपको वेज कितनी मिल रही है, कितने घंटे काम करना है और वर्किंग कंडीशंस कैसी होंगी। ये अनरिटन है, ये एक्सपेक्टेशंस है लेकिन अनरिटन है। ये एक्सपेक्टेशंस रिटर्न है, लिखी हुई है, एक्सप्लिसिट है। <coughs> आपके जो जॉब कॉन्ट्रैक्ट होता है उसमें ये लिखा हुआ होता है, लेकिन ये इम्प्लिसिट है, मतलब वो अंदर ही अंदर ये आपसे ऑर्गेनाइजेशन से एक्सपेक्ट कर रहे हैं, पर ये रिटर्न नहीं है कहीं पे। फिर organisation behaviour is influence by a large number of variables, और भी बहुत वेरिएबल्स हैं जिससे ये इन्फ्लुएंस होते हैं, जैसे कि जो पर्सन है उसकी स्किल, उस पर्सन की स्किल, उसकी एबिलिटीज़ कैसी है, उसकी पर्सनालिटी कैसी है, उसके परसेप्शन, उसका एटीट्यूड, उसकी वैल्यूज़ और उसके एथिक्स। जो भी एम्प्लॉय है आपकी कंपनी में, आपके ऑर्गेनाइजेशन में, उसके ये सारे एट्रीब्यूट्स हैं जिससे उसका बिहेवियर बनता है। और यही बिहेवियर किस पे, किसको इन्फ्लुएंस कर रहा है, ऑर्गेनाइजेशन को इन्फ्लुएंस कर रहा है, वहाँ पे काम करने वाले लोगों के ग्रुप पे इन्फ्लुएंस कर रहा है, जॉब पे कर रहा है, पर्सनल लाइफ पे कर रहा है, तो इन टोटल पूरे एनवायरनमेंट के ऊपर इन्फ्लुएंस कर रहा है इंडिविजुअल का बिहेवियर। तो ये सारे वो वेरिएबल्स हैं जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करते हैं। तो आप आगे बोल रहे हैं कि कंटिजेंसी मॉडल क्या बोलता है आपको, एक तो यूनिवर्सल व्यू है। यूनिवर्सल व्यू क्या कहता है कि सेम मैनेजरियल प्रिंसिपल हर जगह अप्लाई हो सकते हैं, जबकि कंटिजेंसी व्यू ये बोलता है कि मैनेजरियल एक्शन डिपेंड करता है सिचुएशन पे। ठीक है, इसके बाद आपका ये यूनिट खत्म हो गया है। नेक्स्ट यूनिट में अब हम स्टार्ट करेंगे, जो आपका अगला यूनिट है यूनिट नंबर फोर, वो है different models of organisation behaviour. अब इसमें models autocratic, custodial, supportive and collegial, ये जो नाम लिखे हैं यहाँ पे इनके बारे में पढ़ेंगे। Thanks for watching.